बच्चों यह है आपका लेक्चर 173 और हम जियोग्राफी में एक नया चाप्टर चालू कर रहे हैं आपका जिसका नाम है चाप्टर 5 वाटर यह बहुत ही जादा कॉमन सा टॉपिक है नॉट वेरी न्यू टॉपिक यह टॉपिक आप बहुत जादा सुनते हैं ठीक है तो वी आपको एक बताया तो यह टॉपिक आपको एक वर्ड बताया सो यहां देखो जैसे यहां पर एक टेरेरियम बना हुआ है ठीक है चोटे चोटे प्लांट्स हैं इसके अंदर सो यह क्या हुआ टेरेरियम ठीक है सो देखो यहां पर जब आप पानी के बारे में सोचते हैं ठीक है जब आप पानी के बारे में सोचते हैं तो आपके मन में क्या-क्या images आती है आप另外owners के बारे में सोचते हो आप raiισ ट्रॉप्स आप ड्रॉप्सस Cashयों सोचते सो आप। नल में पानी के बारे में सोचते हो ठीक है तो जो बच्चे नाव चलानी प Mmm सो दुपैर तक मतलब आप देखते हो क्यों बच्चे नाव चलाते हैं पानी में ठीक है सो अब यह पानी भरता कौन है यह जो रिवर्स है रिवर्स में पानी भरता कौन है और फिर खाली कौन कर देता है ठीक है तो reverse में पानी कैसे भरता है rain से और खाली कैसे होता है खाली हो जाता है evaporation से ठीक है सबसे पहली line हम जो टिक करेंगे इस chapter की The sun's heat causes evaporation of water into vapor ठीक है जो sun की heat होती है ठीक है जो sun की heat होती है उसी की वज़े से पानी evaporate हो जाता है वेपर में Evaporate होने का मतला पानी बाफ बनके हवा में उड़ जाता है When the water vapor cools down it condenses and forms clouds जब water vapor cool down हो जाता है जब water vapor ठंडा हो जाता है फिर वो उपर जाके क्या करता है बादल बनाता है और फिर हमें क्या मिलती है हमें rain मिलती है snow मिलती है sleet मिलती है बहुत ही जादा पुरानी चीज है यह जीज आपने बहुत बारी science में पड़ी हुई है कि water vapor ठंडा होता है और बादल बनाता है और वहां से फिर हमको rain snow और sleet मिलती है rain मतलब आरिश, snow मतलब बरफ sleet मिलती है चोटे चोटे बरफ के टुकड़े समझ लो the process by which water continuously changes its form and circulates between oceans, atmosphere and land is known as water cycle so वो process जिसमें water continuously change करता है अपना form और कहां कहां घूंगता है oceans में, atmosphere में, land में उसे कहते है water cycle so water cycle हम किसे कहते है उस process को जिसमें water continuously change करता है अपना form टीक है घडि घडि अपना form बदलता है और कहां कहां circulate होता है circulate होता है oceans में, atmosphere में और land में तो गड़ी गड़ी अपना फॉर्म बदलता है और सर्क्यूलेट होता है ओशान्स एट्मॉस्पय और लैंड में उसे कहते हैं वाटर सौईकल, ठीकें, तो हमारी जो अर्थ है हमारी अर्थ भी एक टैरेरियम की तरह है, अब अर्थ इस था टैरेरियम, जिसे आपको शुरू मैं ने टेरेरियम का एक definition बता दिया था कि एक ही जगे जो बहुत सारे plants उसे टेरेरियम कहते हैं हमारा Earth टेरेरियम की तरह हे तो वह पानी जो सदियों पहले आपने देखा था वह तकिशD Also the water used to наг Light irrigateаш grass was flood down the Amazon river पानी जो की हर्याना के फील्ड को इरिगेट करने काम आया था वो कहां से आया होगा अमेजोन रिवर से आया होगा भहुत सारे साल पहले ठीक है तो जो पानी हर्याना की फील्ड को इरिगेट करने काम The water used to irrigate a field in Haryana may have flowed down the Amazon river a hundred years ago. The major sources of fresh water are rivers, ponds, springs and glaciers. So, fresh water के sources क्या हैं? The major sources of fresh water. Fresh water मतलब पीने लायक पानी. So, rivers, ponds, मीठा पानी, पीने लायक पानी वो. So, fresh water कहना से मिलता है? River, ponds, springs and glaciers. The ocean bodies and the seas contain salty water. जो ocean होते हैं या sea होते हैं, ठीक है? सागर होते हैं, समुद्र होते हैं, उनमें खारा पानी होता है. The water of the ocean is salty or saline as it contains large amount of dissolved salts. जो पानी होता है, जो oceans का पानी होता है, वो खारा होता है. क्यों? क्योंकि उसमें बहुत सारे salt होते हैं. और बहुत सारे salt होते हैं, जो salt ये वही salt है, वही नमक है, जो आप खाने में यूज करते हैं, ठीक है? तो यहाँ देखो, यहाँ वाले page number 31 पे आप ये map देख सकते हैं, ठीक है? So this is a map, एक world map है ये, और इसमें major seas, lakes और rivers दिखाए गए हैं, ठीक है? इस world map में major seas, rivers और lakes दिखाए गए हैं, तो यहाँ देखो, पहले continents तो आपको पताई हैं, continents आपने पहले पढ़े होई हैं, ठीक है? अभी हम rivers देखते हैं. So यहाँ देखो, आफरिका कॉंटिनेंट में कौन-कौन सी river है, नाइल river, नाइगर river, कॉंगो river, ओरेंज river, ठीक है? यह आफरिका में हैं, और यहाँ देखीं, विक्टोरिया लेक भी है, यह लेक, विक्टोरिया भी है इधर, ठीक है? फिर यहाँ इस एशिया सी, ब्लैक सी, दनूबे river है, और यह Mediterranean Sea है, ठीक है? फिर ऑस्ट्रेलिया में कौन सा river है? डार्लिंग आर, डार्लिंग river है, ठीक है? ऑस्ट्रेलिया में डार्लिंग river है, कैसा नाम है? देखो तो, फिर यह कोराल सी है, यहाँ देखो, फिर इसके बाद साउथ अमेरिका में Amazon river है, हमने अभी अभी पड़ा कि भाई हम जो पानी उस करते हों, अमेजॉन मदी से आता है, शायद सो, साउथ अमेरिका में Amazon river है, फिर यह Caribbean Sea है, ठीक है, इसके ओपर Caribbean Sea, फिर यह Mississippi river है, ऐल हुरोन, ऐल सुपीर, ऐल विनी पेग, यह नौर्थ अमेरिका में है, ठीक है? ग्रे स्लेव, ठीक है, यह सारे यहाँ पर lakes, rivers और seas है, ठीक है, फिर oceans देखो, यह Arctic Ocean है, यह North Atlantic Ocean है, Pacific Ocean है, यहाँ देखो, South Atlantic Ocean है, Southern Ocean है, Indian Ocean है, Pacific Ocean है, और Indian Ocean है, ठीक है? सो, यह सारे seas, rivers और lakes है, ठीक है, सारे seas, rivers और lakes है, सो, यह सारे आपके, आपको यह physical features में, मैप में यह आप से पूछा जा सकता है, एक्जाम में, अभी distribution of water bodies देखते हैं, distribution of water bodies में, आपको पता है, कि जो three-fourth of earth surface है, वो water से covered है, we all know that three-fourth of earth surface is covered by water, if there is more water than land on this earth, why do so many countries face water scarcity, देखो? three-fourth of the earth surface is covered by water, अब देखो, इतना सारा पानी है, तो क्यूं पानी की तंगी है, बहुत सारे देशों में पानी की तंगी है, so, क्या सारा पानी अर्थ पे जो है, वो हमको available है, मतलब सब पानी हमारी use के लिए है, तो देखो यहां पे, इसका calculation है, देखो, जो oceans है, oceans है, 97.3 है, जो कि saline water है, ठीक है, oceans, यह आपको टेबल लिखनी है, यह टेबल आपको लिखनी है, सारी, जो oceans है, oceans है, saline water, खारा पानी है, जो कि 97.3, फिर ice caps है, ठीक है, ice की जो परफ की cap जैसा है, वो है, 2%, इसके बाद है, ground water, ठीक है, जमीन के अंदर का पानी, 0.68% है, fresh water lakes, lakes है, वो है 0.009%, inland seas and salt lakes, ठीक है, वो नमक के जो lakes है, 0.009%, atmosphere है, 0.0019% और rivers है, 0.0001%, ठीक है, तो यह saline water है और यह है fresh water, ठीक है, सो मतलब अविलेबल वैसे आपके लिए कितना पानी है, अबिर देखो, saline water तो एकदम हमारे लिए नहीं है, ठीक है, it is not useful, क्योंकि वो saline है, नमकीन पानी है, सो हमारे लिए useful क्या हुआ, हमारे लिए useful हुआ, ice caps, ground water, fresh water lakes, inland seas and salt lakes, atmosphere और rivers, ठीक है, हमारे लिए useful हुआ, ice caps, ground water, fresh water lakes, inland seas and salt lakes, और atmosphere और rivers, ठीक है, तो यह fresh water है, ठीक है, यह सारा तो हमारे लिए waste हुआ, ठीक है, यहाँ देखो, salinity क्या है, मतलब अमकीन पन क्या है, amount of salt in grams present in thousand grams of water, the average salinity of the ocean is 35 parts per thousand, मतलब salinity क्या है, एक हजार ग्राम में salt present होना है, तो हम salinity कहते हैं, ठीक है, salinity is the amount of salt in grams present in thousand grams of water, the average salinity of the ocean is 35 parts per thousand, तो salinity ocean की जो खारापन है, वो कितना है, 35 parts per thousand, अच्छा, dead sea क्या है, dead sea in Israel has salinity of 340 grams per liter of water, इसराइल की जो dead sea है, उसकी जो खारापन कितना है, 340 grams per liter of water, मतलब, इसराइल में जो dead sea है, इसराइल में जो dead sea है, वो salinity of 340 grams per liter of water है, मतलब, एक लीटर पानी में 340 grams खारापन है, swimmers can float in it because the increase of salt content makes it dense, सबसे खारा जो है, इसराइल में सबसे खारा पानी dead sea है, dead sea नाम है उसका, कितना खारा है वो, एक लीटर में 340 grams खारापन है, उसमें, एक लीटर में 340 grams खारापन है, और वो ऐसा है कि उस पे आप बैठ सकते हो, मतलब, dead sea पे बैठ सकते हो, क्योंकि उस खारेपन ने उसको इतना ज़्यादा, वो dance बना दिया है, ठीक है, उसमें आप इकदम बाकाइदा बैठ सकते हो, ठीक है, स्वीमर्स केन फ्लोट इन विकॉस, इंक्रीस सॉल कंटेंड मेक्स इट देन्स, ठीक है, सो यह आप टिक करेंगे, कि इस्रायल में dead sea की salinity कितनी है, खारापन कितना है, 340 grams per liter of water, और स्वीमर्स उस पे तैर सकते हैं, आराम से तैर सकते हैं, क्योंकि, मतलब ऐसे कहते हैं, उपर इकदम उपर ही रहेंगे नीचे जाएंगे ही नी, क्योंकि इतना ज़्यादा खा रहा है कि उसको डेंस बना दिया है, ठीक है, सो देखो, वाटर है, वो बहुत ज़्यादा जरूरी है, हमारी जीवन के लिए, water is absolutely essential for survival, water alone can quench our thirst, when we are thirsty, now don't you think we are wasting a precious resource, when we use water carelessly, water बहुत ज़्यादा जरूरी है, हमारी survival के लिए, और पानी अकेला ही, हमारी प्यास भुजा सकता है, जब हमको प्यास लगती है तो पानी के अलाव कुछ और नहीं है कि जो हमारी प्यास भुझा सके तो हमें इतना जो important साधन है उसे waste नहीं करना चाहिए ठीक है अब यहाँ देखो ocean circulation अच्छा इससे पहले यह आपको do you know में यह टिक कर लो March 22 is celebrated as World Water Day when the need to conserve water is reinforced in different ways So March 22 every year is celebrated as World Water Day 22nd March is celebrated as World Water Day और इस दिन मतलब नएने तरीके ढूंडे जाते हैं पानी को conserve करने के लिए बच्चाने के लिए अब यहाँ देखो ocean circulation So ocean circulation क्या है There is something magical about walking bare feet on the seashore The wet sand on the beach, the cool breeze, the sea birds, the smell of the salt in the air and music of the waves Unlike calm waters of ponds and lakes, ocean water keeps moving It is never still the moment that occurs in a can be broadly as waves, tights and currents आपका भी ocean की तरफ जाओ, सागर की तरफ जाओ So यह जो सागर होता है, यह continuously उफान मारता रहता है, चलता ही रहता है, चलता ही रहता है जबकि जो ponds हैं, lakes हैं, वो खड़े रहते हैं इतना जादा मूव नहीं करते हैं, यह continuously मूव करता रहता है, ठीक है, ocean water So यह जो यह इसका movement है, ocean water का The movements that occur in oceans can be broadly categorized as waves, tides and currents, ठीक है So यह जो oceans में, जो यह movements हैं, ठीक है, जो ocean में यह जो पानी चलता रहता है, चलता रहता है उससे कैसे categorize किया जाता है, waves, tides and currents में, ठीक है So ocean water को इस तरह से categorize किया जाता है So waves है Waves are formed when winds scrape across the ocean surface, the stronger the wind blows, the bigger the wave becomes Waves कैसे बनती है, लहरें कैसे बनती है, जब हवा समुत्र को चीरती है, ठीक है Waves कैसे बनती है, waves are formed when winds scrape across the ocean surface मलब waves, लहरें ऐसे बनती है, जब हवा ocean को चीरती है The stronger the wind blows, the bigger the wave becomes जितनी जादा हवा blow होगी, उतनी बड़ी wave बनेगी The stronger the wind blows, the bigger the wave becomes Waves कैसे बनती है, जब हवा wind, हवाएं ocean के surface को चीरती है तो बनती है, waves So, ये देखें, ये waves बनाई हुई है तो जब आप बीच पे खेलते हो, और ball पानी में गिरता है क्या होता है तो ये बहुती fun है कि how the ball gets washed back to the shore by the waves ये देखना एक मज़ेदार बात है कि ball किस तरह से पानी मतलब ये पानी कैसे उसको उच्छालता है When the water on the surface of the oceans rises and falls alternately they are called waves अगर waves को perfectly define करना हो, तो क्या लिख सकते है When the water on the surface of ocean rises and falls alternately बहला, ocean में जब पानी उभरता है, गिरता है उभरता है, गिरता है तो उसे क्या कहते है Waves When the water on the surface of ocean rises and falls alternately उसे कहते है Waves During a storm, जब भी कोई आंधी आती है जोर का तूफान आता है The wind blowing at very high speed form huge waves तो ये जो लहरे हैं जब बहुत जोर की जब आंधी या तूफान आता है तो ये जो हवाएं चलती है जो इतनी high speed पे हवाएं चलती है वो बड़ी-बड़ी लहरें बनाती है तो इन बड़ी-बड़ी लहरों की वज़े से बहुत ज़ादा destruction हो सकता है ये चीज आपने सुनी भी होगी tsunami कहते हैं इसे T-silent है, tsunami tsunami क्या होता है मतलब जब बहुत जोर की आंधी आती है और इतनी जोर की हवाएं चलती है कि इतनी मतलब आंधी और तूफान की वज़े से इतनी बड़ी-बड़ी लहरें उठती है और इसकी वज़े से बहुत ज़ादा नुकसान होता है अर्थक्वेक और अंडर्वाटर लेंड्स्राइश केंशिप लार्ज अमांट ऑशन वाटर huge tidal wave called that may be SIS-50 is formed the largest ever measured was 150 these waves travel at a speed of more than 700 km the tsunami of 2004 caused widespread damage in the coastal areas of India the Indira point in the Andama-Nicoba island got submerged after tsunami so tsunami क्या है वो बहुत ज़ादा हाई जो लहरें होती है वो high tidal waves होती है so देखो जब आंधी आती है तो जो winds है वो ब्लो करते हैं बहुत high speed पे और बड़ी बड़ी लहरें बनाते हैं और इससे बहुत ज़ादा नुकसान होता है earthquake, volcanic eruption या underwater landslides can shift large amount of ocean water ठीक है earthquake या volcano erupt होता है या पानी अंदर या अंदर पानी क्या होता है shift मतलब पूरा ocean का पानी है जो समुदर का पानी है उसे shift करता है as a result a huge tidal wave called tsunami that may be as high as 15 meter is formed ठीक है तो फिर से जब आंधी चलती है जोर की जब तूफान आता है तो जो wind है जो हवा चलती है वो बहुत बड़ी-बड़ी waves बनाती है बहुत बड़ी-बड़ी लहरें बनाती है और इसकी वज़े से बहुत ज़्यादा नुकसान होता है और earthquake, volcanic eruption या underwater landslides वो पानी का जो large amount of ocean water है उसे shift करते है और इसी की वज़े से बहुत बड़ी एक tidal wave जिसको tsunami कहते है ठीक है मलब लहर इस tides से बनी हुई इन लहर यह एक बहुत ही बड़ी लहर पानी की लहर उची उठती है जिसे हम tsunami कहते है और यह tsunami कितनी होती है a huge tidal wave called tsunami that may be as high as 15 meter is formed ठीक है so huge tidal wave जिसे हम tsunami कहते है जो की 15 meter high है वो form होती है the largest tsunami ever measured was 150 meter high अबसे बड़ी tsunami जो measure की गई थी कितनी थी 150 meter high थी और यह waves these waves travel at a speed more than 700 km per hour इन waves की इन tsunami की speed क्या होती है these waves travel at a speed of more than 700 km per hour एक गंटे में 700 km यह waves travel करती है the tsunami of 2004 caused widespread damage in the coastal areas of India जो 2004 की tsunami है इससे जो coastal areas है इंडिया के जो coastal areas है वहाँ बहुत ज़्यादा damage हुआ था 2004 की tsunami की वज़े से जो इंडिया के coastal areas है जो त्ट्टी ए इलाके हैं बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ था the Indira point in the Andama Nicoba Islands got submerged after the tsunami जो Andama Nicoba Islands है उसकी एक पॉइंडिया point है इंडिया point वह पूरी डू भी गई थी tsunami में ठीक है so the tsunami of 2004 caused widespread damage in the coastal areas of India the Indira point in the Andama Nicoba Islands got submerged after the tsunami tsunami क्या है tsunami एक Japanese word है जिसका मतलब है harbor waves tsunami एक Japanese word है जिसका मतलब harbor waves है so harbor का मतलब क्या होता है ports होते है port waves port मतलब क्या होते है port का मतलब बंदरगानी बोलते है हम लोग जहां पर ships खड़ी रहती है so वो सारे के सारे वो destroy हो जाते है ऐसी लहर होती है कि सब डिस्ट्रॉई ही हो जाते हैं, सारे हार्बर के हार्बर डिस्ट्रॉई हो जाते हैं, इसलिए हार्बर वेप्स भी कहा जाता है, ठीक है, सो, 2004 में बहुत खतरनाक सुनामी आई थी, जिसने अंड़मा निकोबा आइलेंड के इंद्रा पॉइंट को भी डुबा दिया था, ठीक है, पैंडी मोनियम, पैंडी मोनियम का मतलब एकदम उपद्रव मचा देना, एकदम उथपात मचा देना, एकदम सब हाहाकार मचा देना, वैसा, सुनामी को अर्थ का पेंडिमोनियम क्यों कहा जाता है मतलब उत्पात क्यों मचा देती है सुनामी सुनामी और दा हार्बर वेव सुनामी को हार्बर वेव भी कहा जाता है क्यों कहा जाता है क्योंकि वो पॉर्ट के पॉर्ट उजाड देती है शिप्स के शिप्स बहा देती है struck a havoc in the Indian Ocean on 26 December 2004 यह KBC का question बन सकता है कि भाई साल 2004 26 December को tsunami ने किसको struck किया था तो Indian Ocean को ठीक है so 26 December 2004 में जो tsunami है उसने एक havoc create किया था the wave was the result of earthquake that had its epicenter close to the western boundary of Sumatra so wave क्या था wave was the result of earthquake यह wave कैसे आई थी tsunami की लहर कैसे आई थी so that had its epicenter close to the western boundary of Sumatra actually हुआ क्या था earthquake आया था कहां पे आया था Sumatra में ठीक है so उसकी वज़े से wave होई थी create कहां पे Indian Ocean में the magnitude of the earthquake was 9.0 on the richer scale so यह tsunami कितने magnitude की आई थी अच्छा tsunami तो ठीक है पर पहले वहां earthquake आया था Sumatra में वो उसका earthquake कितना था 9.0 as the Indian plate went under the Burma plate there was sudden movement on the sea floor causing earthquake the ocean floor was displaced by about 1020 when tilted in a downwardly direction a huge mass of ocean flow to fill in the gap that was being created by the displacement earth के कितनी जोर से आया कि धर्ती खिसक गई और खिसकने की वज़े से वो गैप किसने फिल की ocean water ने ठीक है so this mark the withdrawal of water mass from the coastlines of the land masses in south and southeast Asia after thrusting of the Indian plate below the Burma plate the water mass rushed back towards the coastline so पानी वापस coastline की तरफ चला गया tsunami traveled at a speed of about 800 km per hour tsunami ने कितना travel किया 800 km per hour की speed से travel किया so comparable to speed of commercial aircraft and completely washed away some of the islands in the Indian ocean ठीक है so पूरी तरफ से बहाद दिया नोने islands को so इस tsunami की speed कितनी थी यह tsunami में जो लहरों की speed थी वो थी 800 km per hour एक घंटे में 800 km की speed थी so पूरी वो बहा के लेके गई speed के साथ सब कुछ सारे islands बहा के लेके गई जो इंदरा पॉइंट था जिसकी हमने बात की the indra point in the Andamanicoba islands that marked the southmost point of India got completely submerged so जो इंदरा पॉइंट था Andamanicoba islands का और वो जो इंदरा पॉइंट है कम होती गई कम होती गई ठीक है so पर मतलब जाते जाते बहुत जादा दस हजार से जादा लोग इस वेव ने मारे ठीक है मतलब वेव आई कहां से थी वेव मतलब इंडिया नोशन इंडिया नोशन को हिट किया था और क्या क्या किस को अफेक्ट किया इंदरा पॉइंट को इफेक्ट की अंड़मा आई लेंड फिर स्री लंका दस हजार से जादा लोग मरे इस में डाय हुए and affected more than lakhs of houses लाखों गर उजड गे सबसे बुरी तरह से यह 2004 की वेव ने किसको अफेक्ट किया था इंडिया नोशन को इंडिया नोशन को इंड़मा आंद्रा प्रदेश, तामिल नाडू, केरला, पुड़ुचेरी और अंड़मा निकोबा आई लेंड मतलब देखो अर्थक्वेक को आप पता नहीं कर सकते हो, अर्थक्वेक आने वाला यह पता नहीं चल सकता है पर कम से कम सुनामी पता लग जाती है, तो तीन घंटे पहले नोटिस दिया जा सकता है सो पैसिफिक ओशन में ऐसे पैसिफिक ओशन में इस तरह की वार्निंग्स दी जाती है गड़ी-गड़ी पर इंडियन ओशन में नहीं, क्योंकि इंडियन ओशन में सुनामी आती ही नहीं है पर आ चुकी है सुनामी आयı इंडियन ओशन में आपने जैसे की देखा टिक है सुनामी ने जो साउथ और साउथ एशियन कोश्ट का जो हालत किया दिसमबर 2004 में सबसे बुरी सुनामी रही वो इतने जो इतने पता नहीं कितने सो सालों में यह tsunami, ऐसी सबसे बुरी tsunami, सबसे devastating tsunami आई थी, बहुत नुकसान हुआ, जिन्दिकी को, प्रॉपर्टी को, so Indian Ocean में बहुत जादा नुकसान हुआ, अगर tsunami आने वाली है, उसका indication क्या है, ठीक है, so the first indication, first indication that tsunami is approaching is the rapid withdrawal of water from the coastal region followed by destructive wave, ठीक है, कैसे पता लगेगा कि tsunami आने वाली है, tsunami आने वाली उसका कैसे पता लगेगा, so पानी विड्रॉब होगा जल्दी जल्दी, is the rapid withdrawal of water, पानी जल्दी जल्दी विड्रॉब होगा coastal region से, followed by destructive wave, मतलब एकदम कहते है न, खतर ना घातक wave, डिस्ट्रॉइ करेगी, ठीक है, so first indication that tsunami is approaching is the rapid withdrawal of water from the coastal region followed by destructive wave, तो जब ऐसा कोस्ट में हुआ था, so लोग उपर जाने की बज़े, वो ये देखने खड़े हो गए, ठीक है, सुनामी आने वाली उसे क्या पता लगता है, मतलब पानी एकदम उच्छलने लगता है, अब लोग ये खड़े हो के देखने लग गए, उनको लोगों को हट जाना था, भाग जाना था, सबसे जादा जो लोग यहां खड़े हो गए थे उस बेव को देखने के लिए, वही कैजॉल्टी थी, मतलब वही लोग सबसे जादा उनके ही हालत खराब हुई थी, ठीक है, जब सुनामी ने स्ट्रक किया, तो यही लोग सबसे जादा कैजॉल्टी में थे, मतलब यही लोग सबसे जादा जो कहते है न, जिनको पीडितों की संख्या में यही लोग थे, ठीक है, बलाद अचानक से पानी विड्रौ होने लगता है, पानी अचानक से हटने लगता है, तो जब हटने लगा न तो यह लोग खड़े हो गए देखने, ठीक है, क्योंकि उ नया टॉपिक देखते हैं, टाइड्स, सो टाइड्स क्या है, टाइड्स का मतलब है लहरे, ठीक है, दरिदमिक राइज और फॉल ऑफ ओशियन वाटर, ट्वाइज इन डे इस कॉल्ड अ टाइड, टाइड क्या होता है, जब एक रिदम के साथ ओशियन वाटर, ओशियन वा दिन में, सो ओशियन का मकलब सागर का पानी, सागर के पानी में जब दो बारी लहरे उठती हैं और गिरती हैं, दिन में उसे कहते हैं टाइड, सो टाइड की डेफिनेशन अन रिदमिक, राइज और पॉल ऑफ ओशियन वाटर ट्वाइस, दो बारी दिन में उसे कहते हैं ट इस हाई टाइड वन वाटर कवर्स मच अफ तर शोर बार आइजिंग तो इस हाईज लेवल हाई टाइड कवर्स मच अफ तर शोर बार आइजिंग तो इस हाईज लेवल पानी इकदम हाई लेवल पर राइस हो जाता है उसे हम कहते हैं हाई टाइड इस लो टाइड टीक है तो कव होती है जब water cover much of the shore by rising इतना उची लहर उठती है कि पूरा shore cover हो जाए मतलब पूरा तट कवर हो जाए उसे कहते है high tide or low tide कव होती है जब वो low shore से recede हो जाता है recede होना मतलब पीछे हट जाना ठीक है shrink हो जाना जब पानी बिल्कुल shore को cover कर देता है तट को cover कर देता है उसे कहते है high tide or low tide कव होती है जब पानी बिल्कुल खुद को पेच्छे खेंच लेता है so that means receding so low tide कव होती है water जब fall होता है lowest level पे बिल्कुल कम level पे fall होता है उसे कहते है low tide high tide water covers much of the shore by rising मुवाजिः जब rise होता है जब उठता है तो बहुत उचा उठता है और इतना उचा उठता है कि सारा shore vara कर लेता है तारी टट कर लेता है low tide कर लेता है low tide मुटल मुझा नीची लेहर कव होती है So when water falls to its fall होता है मतलब lowest level इतना कम से कम fall हो सकता है और एकदम पीछे हट जाता है इसमें पानी फैलता है High tide में पानी आगे तक फैलता है और जो low tide है उसमें पानी fall होता है और पीछे सिकुड जाता है पानी ठीक है? So tide का मतलब exactly क्या होता है? तो exactly हिंदी वड़ अगर tide का देखें तो उसका मतलब होता है ज्वार बाटा ज्वार बाटा मतलब time to time लहरों का उठना और गिरना ठीक है? So लहर जब इतनी उची उठे उसे कहते है High tide जब एकदम नीची गिरे उसे कहते है Low tide ठीक है? So यह हुआ हमारा tides Strong gravitational pull exerted by the sun and the moon on the earth's surface causes the tides Tides कैसे cause होती है? जो एक gravitational force होता है बहुत strong gravitational force होता है Sun और moon के बीच में Sun और moon के बीच में The strong gravitational pull exerted by the sun and the moon on the earth's surface Sun और moon मिलके Earth पे gravitational force को exert करते है और tides बनती है Sun और moon दोनो Sun और moon दोनो Earth के surface पे जो gravitational pull है वो exert करते है बहुती strong gravitational pull exert करते है और उसे tides generate होती है The water of the earth closer to the moon gets pulled under the influence of the moon's gravitational force and causes high tide High tide कब होती है? So high tide हमने पढ़ा था ना जो बहुत जदा ऊची उठती है So the water of the earth closer to the moon जो जमीन का पानी है हमाई धर्ती का पानी है जो moon के करीब है वो pull होता है Under the influence of moons जो moon gravitational force लगाता है और उसी की वज़े से high tide होता है जो water of the earth closer to the moon जो जमीन का पानी है जो जमीन का पानी है जो हमारी धर्ती का पानी है वो एकदम पुल हो जाता है पुल होना मतलब खींचना ठीक है पुल होना मतलब खींचना जो जो पानी होता है अर्थ का जो moon के नस्दीक होता है उसे खींचा जाता है moon के gravitational force की वज़े से और उसी की वज़े से high tide generate होती है During the full moon and new moon days the sun, moon and the earth are in same line and the tides are high यह सबसे उची लहरे काब उठती है यह जो आरबाटा सबसे उचा काब उठता है जब full moon day होता है full moon day और new moon day full moon और new moon क्या होता है so full moon का मतलब होता है पुनम का दिन जब चान पूरा होता है और new moon होता है अमावस का दिन so यह ऐसे दो दिन होते हैं Sun, Moon और Earth तीनों एक ही लाइन में होते हैं और उन दिनों में जो टाइट्स हैं एकदम highest जो लहरे हैं एकदम उची उठती हैं तो इस टाइट्स आर कॉल्ड स्प्रिंग टाइट्स ठीक है Spring Tides क्या होती हैं जब Full Moon और New Moon Day होते हैं तो Sun, Moon और Earth क्या होते हैं एक ही लाइन में होते हैं और टाइट्स एकदम लहरे सबसे उची उठती हैं तो इन टाइट्स को क्या कहा जाता है Spring Tides ठीक है Spring Tides का डाइग्राम यह रहा यह Sun, Moon और Earth एकदम एक ही लाइन में हैं ठीक है तो इसे क्या कहा जाएगा Spring Tides आज हम यहीं एंड करते हैं Spring Tides पर की Full Moon जब पूरा चांद होता है या चांद नहीं होता है तो Sun, Moon और Earth एक ही लाइन में होते हैं और उस टाइम समुद्रा की लहरे बहुत ज़्यादा उची उठती हैं तो तब हम कहते हैं क्या है तब हम कहते हैं कि भाई Spring Tides है ठीक है तो इसके लिए कौन सा डाइग्राम ड्रा करोगे आप इसके लिए यह वाला ठीक है यह दो डाइग्राम क्यूं है Spring Tides में क्योंकि एक Full Moon का है और एक New Moon का है Full Moon मतलब सो यहां Spring Tides पे हम end करते हैं और हमें यह दो डाइग्राम बनाने पड़ेंगे Spring Tides में Sun, Moon और Earth है की लाइन में Sun, Earth और Moon है की लाइन में है ठीक है तो एक बार फिर से देख लेते हैं इस चाप्टर में हमने क्या पढ़ा यह चाप्टर हमने वाटर से चालू किया था और हमने पढ़ा इवापोरेशन होता है फिर आमने पढ़ा की भाई वाटर साइकल है यह देखो यह वाटर साइकल है ठीक है यह वाटर साइकल भी आपको ड्रॉ करनी रहेगी वाटर साइकल आपको ड्रॉ करनी पड़ेगी यह देखो पानी है इवापोरेट होके उपर जा रहा है उपर जाके और प्रिसिपिटेशन मतलब पानी की बूंदे बनके नीचे आ रहा है ठीक है तो यह क्या हुआ आपका वाटर साइकल ठीक है यह वाटर साइकल आपको ड्रौ करनी पड़ेगे ठीक है सिंपल सा है कुछ भी नहीं है यह पानी बनाना है प्रिसिपिटेशन मतलब बूंदे बनके नीचे आ रहा है तो यह वाटर साइकल है पुरा मेजर सोर्सेस ऑफ फ्रेश वाटर वाटर के सोर्सेस है फिर डैट सी है डैट सी जो इस्राइल में है सबसे ज़्यादा खारा पानी है उसका फिर यह जो water bodies है ठीक है सो यह है saline water यह fresh water है फिर इसके बाद ocean के circulation को ocean के movements को waves, tights और currents के तोर पे divide किया जाता है so waves के बारे में हमने पड़ा waves ठीक है so waves है यह फिर यह tights ठीक है so यह spring tight तक लिखेंगे हम ठीक है so यह हुआ spring time so just write each and everything properly read the entire chapter up to this up to page number 36 and write all the important points which I have made you underline and draw the both or draw both the diagrams of water cycle and this spring tide only ठीक है neep tide we will discuss in the coming lecture ठीक है so with this I am ending my today's lecture just do each and everything very properly and whatsapp me thank you